फ़बर है जालोर के साचोर से जमहिला कॉंस्टिबल की आत्महत्या का मामला सामने आया जे हां सुसाइट के 30 घंटे बाद भी शव का पोस्ट माटम नहीं हो पाया परिजनों और समाज के लोगों ने दोशी अधिकारियों के निलंबन की मांग को लेकर शव उठाने से इनकार कर दिया और ऐसे में समाज के महपड़ाव के एलान के बाद शेहर में सुरक्षा के कड़े बंदबस किये गए और चपे चपे पर पुलिस बल भी तरनात किया गया परिजनों की मांग है कि गीता विश्णोई के सुसाइड नोट में डिसीपी ओम परकाश उज्वल और धाना दिकारी पुश्पेंदर वर्मा का नाम है जिन्हें निलंबित किया जाए और फिलहार जिला कलेक्टर और पुलिस अदिक्षक मौके पर मौचूद हैं जो समझाईश कर लगतार इस मामले को शांत करने में जुटे हैं महिला कॉंस्टेबल की आत्महत्या का मामला लगतार घरमाता ही जा रहा है और इसी के तहत परिजनों ने और इस्थाने लोगों ने शव उठाने से साफ इनकार कर दिया और पुलिस परशासन के सामने दोश्यों को सक्ट से सक्ट कारवाई की मांग की है और इसी खबर प्रविस्तार से जानकारे देने के लिए एवन समवालाता पुखराज हमारे साथ फोन लाइन पे मौझूद है पुखराज आम जनता पुलिस से ही सुरक्षा की उमीद करती है लेकिन अगर पुलिस विभाग में ही ऐसी घटनाय सामने आए तो आम जनता आख करकास करने को लेकर अपनी जित पर अड़े हुए हैं अभी भी सव को साथ लेकर धरने पर पेटे हुए सरकारिय स्पताल में 26 खंटे बीड जाने के बाद भी अभी भी सव का पोस्ट मादन ना हो पाया हैं लेक्टर एस भी कुछ अतिकारी सबी मोके पर मुझूद हैं कई बार परिजिनों से बात कर चुके हैं लेकिन बार बार बात वारताला विपल रही हैं उसके बाद भी जी समझाइस बार बार क पुखराजी मामला महिला कॉंस्टेबल के आत्महत्या का है उसने साफ तोर पर सुसाइड नोट में दोश्यों का नाम लिखा है थाना दिकारी का नाम लिखा है तो फिर पुलिस उन पर कारवाई करने में इतनी देर आखिर क्यों कर रही है यहिए पर बतनाँ जहां है कि यहां पर सुसाइड नोट मिला है और जब इनके परिजनों को लड़की दौरौ कोल किया गया तो परिजनों ने पोन पर आप बती भी बताई थी महिला कॉंस्टबल दारा साफ साफ इनके परिजिनों को बताया गया था कि मेरे उच अधिकारियां दोरों मुझे परताडित किया जाता है मैं जीना चाहती हूँ लेकिन मैं क्या करूँ मैं जीनी पाऊंगी पापा मुझे माफ करना मम्मी माफ करना परिवार की जो भी वाई प्रोदर है मुझे माफ करना मैं जिन्दिकी को हार चुकी हूँ मौत को गले लगा रही हूँ ऐसा सुसाइड नोट पुलिशन ब्रामन किया है और अपने खाना भीगा रही कोपी उज्वल युए एसपी पर साफ साफ इस पे कड़े लगए हैं जी पुकराज तमाम जानकारे देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और आप लगातार इस खबर पर अपडेट के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए लेकिन फिर भी पुलिस वाले अपने ही अधिकारियों पर कारवाई करने से बच रहे हैं और आप देख सकते हैं तस्विरों में कि थाने के सामने कितने भेड़े कठा है और सभी शव उठाने से इंकार करते हुए उचित कारवाई की मांग कर रहे हैं दोश्यों को निलम्मित करने की मांग कर रहे हैं और ये च्छावनी में तब्दील हो गया पूरा कस्वा महिला कॉंस्टेबल की आत्म हत्या के मामले से लगातार पुलिस परशासन पर सवाल या निशान यहां खड़े होते हैं जब साफ तोर पर आत्म हत्या करने के बाद सुसाइड नोट बरामद हुआ जिसमें साफ तोर पर दोश्यों के नाम लिखे हुए है एक थाना अधिकारी का नाम है और वहीं एक पुलिस के अधिकारी का और भी नाम है लेकिन बावजूद इसके पुलिस परशासन अपने ही अ अब तक इस पर कोई उचित कारवाई करती नजर नहीं आई और इसी के तहद ये पूरा कसबा च्छावनी में तब्दील हो गया परिजनों ने शव उठाने से इंकार कर दिया इस्थानिये लोग परिजनों का साथ देते नजर आए और सभी उचित कारवाई की मांग करते हु पुलिस परशासन पर लोग सुरक्षा की उमीद करते हैं लेकिन अगर पुलिस परशासन में ही इस तरह की घटना सामने आती है तो आम जन का क्या होगा जिहां ये मामला लगतार गर्माता ही जा रहा है पुलिस परशासन की जिम्मेदारी पर सवाल या निशान खड़े होत और इसी खबर पर विस्तार से जानकारी देने के लिए सांचोर के एडिशनल स्पी हमारे साथ हुक्मा राम जी हुक्मा राम विश्णोई जी फॉनलाइन पे मुझूद है चले तकनिकी खामी के चलते संपर्क हमारा इनसे तूट गया लेकिन एक बार फिर से इनसे संपर्क करने की कोशिश करेंगे लेकिन आप सभी को बता दूँ कि महिला कॉंस्टेबल की आत्महत्या का ये मामला है लगातार हम आपको बता रही है कि किस तरह से पुलिस परशासन अपने ही अधिकारियों पर कारवाई करने से बच्चती नजरा रही है बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पासकें ताजा खबरों की नोटिफिकेशन